नमो बुद्धाय। श्रद्धावंत उपासकों, बहुत लोग ऐसे इस प्रकार सोचते हैं कि इस व्यक्ति के कारण मेरे जीवन में बहुत दुख है, इस घटना के कारण मेरे जीवन में बहुत दुख है, इस व्यक्ति ने मेरे जीवन में इस प्रकार का बर्ताव किया है, इस प्रकार का व्यवहार किया है, इसलिए ये जो बेचैनी है उसी कारण से है। इस प्रकार बार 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 उसे दोहराते हैं और उसकी गांठें बांधते हैं। कुछ व्यक्ति तो इस प्रकार से भी होता है कि अगर उसने ऐसा किया तो मैं इस पर, इसका जवाब इस प्रकार से दूंगा करके वो बार बार सोचता है। तो ये क्या होता है, इसे कहते हैं बहर की गांठें बांधना, उसे हमारी भाषा में कहते हैं उपनाह। जो व्यक्ति इस प्रकार बार बार सोचता है कि जो हमारे प्रति कोई दुर्व्यवहार करता है या अच्छा बर्ताव नहीं करता, जैसे कि कोई व्यक्ति गाली गलौज करता है, कोई व्यक्ति उसके प्रति बहुत विश्वास रख करता है कि इस बहुत आशाएं रखता है कि व्यक्ति ऐसा ऐसा है, और वो अचानक से उसके विरुद्ध हो जाता है तो बहुत दुख होता है और वो बार बार मन में आता है कि इस प्रकार हुआ है करके। तो प्रिय व्यक्ति भी इस प्रकार दूर हो जाता है। जैसे कोई भाई बहन हो, कोई दोस्त हो, तो आ, किसी प्रकार का एक अप्रिय कोई घटना होती है और उसी को आ, मूल करके वो संबंध टूट जाता है। बहुत दूर आ, दूर तो जाते ही, लेकिन बाद में हम बहुत पश्चाताप करते हैं, पीड़ा से रहते हैं। तो इससे बाहर आने के लिए मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा। सबसे पहले ये जानना है कि ये जो बात आ, मुझे कही गई है, जो गाली है, अभद्र वचन है, ये बात भी तो अनित्य है, बदलने के स्वभाव की है। और जो अनित्य है उसको क्या कहो कि ये मैं है, मेरा हूँ, मेरा है, या आ, ऐसा कहना भी तो ठीक नहीं है कि यह बात स्थावर नित्य है जो आ, मुझे चुभाने वाली है, क्योंकि वो तो अनित्य होने से वो तो नष्ट हो गई है, ठीक है। और ये लोक स्वभाव है, ये लोक का स्वभाव है कि इस प्रकार प्रिय अप्रिय स्वभाव होना ये लोक का स्वभाव है। तो ये भी लोक स्वभाव मेरे जीवन में उत्पन्न हुआ है। बस ये जानकर आ, उसके अनित्य स्वभाव को जानना चाहिए, ये भी बदलेगा। ये समझकर जो व्यक्ति हमारे प्रति दुर्भाव कर क्या दुर्वा दुर्व्यवहार करता है, गाली गलौज करता है या जो भी करता है, तो बदले में हमें उसी प्रकार प्रत्युत्तर देने की ज़रूरत नहीं है। हमें उसके प्रति मैत्री होना चाहिए। अरे बेचारा अज्ञान है, उसके जो भी बुरा भला बुरा करता है तो उसके अज्ञानता के कारण वो जानता नहीं अपने कर्म के विपाक विपाक किस प्रकार आएगा। तो इस प्रकार मैत्री और करुणा जगाए कि अरे उसके किए हुए का जो फल है उसको न मिले करके। तो इस प्रकार मैत्री जगाते हुए उसे दूर रहना है। अगर या बहुत प्रिय व्यक्ति है तो उसको समझाना भी चाहिए कि इस प्रकार होना चाहिए, इस प्रकार नहीं होना चाहिए आदि प्रकार से, और सुधार कर फिर से मैत्री प्रेम से रहना चाहिए। उसके गांठें नहीं बांधना। वो गांठ अगर बांधते हैं तो सिर्फ एक एक जन्म या दो जन्म तक रहे ऐसा नहीं है। गांठें बांधती है तो बहुत लंबे समय तक चलती है, ठीक है, उसे खोलना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए भी इसने मुझे मारा है, इसने मुझे गाली गलौज किया, इसने मेरे अपमान किया है आदि प्रकार से जो हम बार बार जो दोहराते हैं, जो उसकी गांठें बांधते हैं, तो ये अच्छा नहीं है। ये हमारे लिए बहुत हानिकारक है, ये धर्म में आगे बढ़ने के लिए भी हानिकारक है। तो आपको अगर चाहिए कि शांति का जीवन चाहिए तो इस प्रकार के जो भी बातें अपने जीवन में आती है तो उसके अनित्य स्वभाव को जानें और अनित्य स्वभाव को जानकर उसमें समता में रहें, समता में रहने का प्रयास करें और आगे मैत्री और करुणा रखें। सबके प्रति समान मैत्री करुणा रख, रखेंगे तो ये बात अपने आप दूर हो जाती है। और उससे आगे भी ये बात करनी चाहिए, अरे ये चार दिन की ज़िंदगी है, ये जो आ, दो छोटा सा ये जीवन है मेरा, इस क्या क्या किसी के साथ झगड़ा वैर करके ये जीवन जीना है, शांति के साथ जीना है। तो इस अपने जीवन की अनित्यता को देखकर सही उन उन बातों को दूर रखना चाहिए और शांति का जीवन जीना चाहिए, ठीक है। तो जो व्यक्ति हमारे प्रति दुर्व्यवहार करता है तो बदले में बिना दुर्व्यवहार किए उनके प्रति मैत्री करुणा रखें, इससे हम उसे बाहर आ सकते हैं। और दूसरा उपाय है कि उस लोक धर्म के अनित्य स्वभाव को जानें, अरे ये भी तो अनित्य है, ये भी तो बदलेगा ही, तो इसको ये भी बदल जाएगा करके इस पर विश्वास रखें, तो निश्चित तौर पर इस तनाव से भी हम बाहर आ सकते हैं। तो ये रास्ता भी आपको सुख शांति का जीवन जीने के लिए बहुत प्रेरणादायी हो और इस प्रकार के उपनाह बंधन से, बैर से मुक्त हो, होने के लिए सबको सौभाग्य मिले करके आशीर्वाद करते हैं। नमो बुद्धाय।